नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। गर्मी, उमस और लू के मार झेल रहे Bihar के लोगों के लिए मौसम विभाग ने एक बड़ी खुशखबरी दी है और अब राज्य में झमाझम बारिश होने के आसार हैं और यह झमाझम बारिश के आसार अगले कुछ समय में ही शुरू होने वाले हैं। दरअसल मौसम विभाग ने आज सुबह सुबह एक चेतावनी जारी की है, जिसके तहत कई जिलों में आज पूरे दिन झमाझम बारिश होने के आसार जताए गए हैं। मौसम विभाग के अनुसार लखीसराय, नालंदा और patna जिले के कुछ भागों में अगले एक से तीन घंटे के दौरान मध्यम से दर्जे के मेघगर्जन के साथ वज्रपात होने की संभावना है। दरअसल सोमवार सुबह सुबह मौसम विभाग ने यह तात्कालिक मौसम चेतावनी जारी की है और इसके अनुसार येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। इसमें कहा गया है कि राज्य के तीन प्रमुख जिलों यानी कि patna, नालंदा और लखीसराय में अगले एक से दो घंटे के दौरान तेज बारिश हो सकती है। इस बारिश का अनुमान दोपहर बाद से है, यानी कि दोपहर 12 बजे के बाद इन जिलों में बारिश की संभावना बन रही है और बारिश की ऐसी संभावना बन रही है जिसमें पिछले कुछ समय से लगातार भीषण गर्मी के मार झेल रहे इन जिलों के लोगों को इस मौसम में बड़ी राहत मिल सकती है। दरअसल मानसून का प्रवेश Bihar में हो चुका है और मानसून का प्रवेश होने के बाद भी अभी भी राज्य के अधिकांश जिलों में सुखाड़ जैसी स्थिति है। लोग भीषण गर्मी के झेल रहे हैं। स्थिति है कि तापमान भले ही पिछले दो दिनों के दौरान तीन से चार डिग्री नीचे आया हो, लेकिन अभी भी उमस भरी गर्मी से लोगों का जीना मुहाल बना हुआ है। तो ऐसी स्थिति में जब लोग गर्मी से परेशान थे, उमस झेल रहे थे, तो उन सब के बीच अब जो मौसम विभाग की यह नई चेतावनी जारी हुई है, इसने एक प्रकार से बड़ी राहत की खबर है कि अब patna, नालंदा और लखीसराय इन तीनों जिलों में झमाझम बारिश के आसार हैं। इसके अतिरिक्त जो आसपास के कई अन्य सीमावर्ती जिले हैं वहां भी अब बारिश की संभावना बनती दिख रही है। और अगर हम सोमवार सुबह से ही मौसम की बात करें तो केवल patna जिले की अगर हम बात करें तो patna जिले में सुबह से ही आसमान पर बादल दिख रहे हैं। इसी तरीके से नालंदा के अधिकांश क्षेत्रों में आसमान पर बादल आते जाते दिख रहे हैं और लखीसराय में भी यही स्थिति सोमवार सुबह से बनी हुई है। अभी आज सुबह से ही पछुआ हवा का दौर समाप्त हो चुका है और पूर्वा हवा के जो थपेड़े हैं वो लोगों को कहीं तरीके से गर्मी से बड़ी राहत मिली है। और गर्मी से बड़ी राहत मिलने के बाद अब अगर बारिश की संभावना जो जताई गई है वह झमाझम बारिश होती है तो इससे गर्मी का असर और ज़्यादा कम होगा और भीषण गर्मी की मार झेल रहे patna, नालंदा और लखीसराय जिलों के लोगों को विशेष तौर पर आज एक बड़ी राहत मिलने की संभावना है। इसके अतिरिक्त जो अन्य सीमावर्ती जिले हैं इन जिलों के लोगों को भी गर्मी से थोड़ी राहत मिल सकती है और वहां भी थोड़ी बहुत बारिश का असर देखने को मिल सकता है। लेकिन यह तो ऐसे में मौसम विभाग ने जो चेतावनी जारी की है उसके अनुसार इस न केवल बारिश बल्कि वज्रपात होने की भी संभावना हो सकती है। तो ऐसे में लोगों को कहा गया है कि आप सुरक्षित रहें और किसी भी ऐसे स्थल पर खड़ा ना हो जहां की वज्रपात या फिर जो लाइटिंग की समस्या होती है तो उस समस्या से आपको कोई किसी प्रकार की नुक-, का नुकसान हो। तो अगले तीन चार घंटे patna के लिए, नालंदा के लिए और लखीसराय के लिए बेहद अहम होने जा रहे हैं और यहाँ बारिश के आसार बन रहे हैं।